नमस्कार, मैं कपीश भल्ला और आप देख रहे हैं UDAIPUR KHABAR। उदयपुर शहर के 35 किलोमीटर दूर अमरपुरा गांव के पास जंगल में सोमवार को मादा पैंथर ग्रामीणों के गुस्से का शिकार हो गई। यहां जंगल में बकरी चराने गए ग्रामीण पर पैंथर ने हमला कर दिया। इससे ग्रामीणों के पैर में चोट आई। ग्रामीणों ने पहले घायल को टीडी हॉस्पिटल ले जाकर इलाज करवाया। इसके बाद पैंथर पर पत्थरों से हमला कर घायल कर दिया। वे यहीं नहीं रुके, जब वन विभाग की टीम ट्रैंकुलाइज कर पैंथर को ले जाने लगी तो उसे छीन कर मारने की कोशिश तक करने लगे। इस बीच डेढ़ घंटे तक ग्रामीणों ने पैंथर और वन कर्मियों के बीच हुई झड़प झड़प में पैंथर की सांसें थम गई। वन विभाग ने ग्रामीणों के खिलाफ पुलिस में शिकायत दी है। घटना सोमवार सुबह 10 बजे की है। देवीलाल मीणा बकरी चराने अमरपुरा गांव के जंगल में गया था, तभी पैंथर ने उस पर हमला कर दिया। चिल्लाने पर ग्रामीण मौके पर पहुंचे तो देवीलाल को घायल अवस्था में देखा। उसके बाएं पैर की एड़ी पर पैंथर के काटने से जख्म था। उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद लगभग 300 ग्रामीण वापस जंगल पहुंचे। जैसे ही उन्होंने पैंथर को देखा, सभी ने पत्थरों से उस पर हमला कर दिया। ग्रामीण का आक्रोश बढ़ा देखकर वन कर्मियों ने पुलिस को बुला लिया, जिनकी समझाइश के बाद ग्रामीणों ने घायल के इलाज की शर्त पर पाँच बजे वन विभाग को पैंथर सौंप दिया, लेकिन तब तक उसकी मौत हो गई थी। पैंथर का पोस्टमार्टम आज किया जाएगा। पैंथर के मुंह और सर से खून बह रहा था। घटना पर वन विभाग ने चुप्पी साध ली है। वे पोस्टमार्टम का हवाला देते हुए कह रहे हैं कि मरने के कारणों का पोस्टमार्टम में ही पता चलेगा। इधर प्रसाद रेंज के रेंजर सचिन शर्मा का कहना है कि इस मामले में अभी उन्हें कुछ नहीं बताया जा सकता है। मैं खुद शाम को छः बजे ट्रेनिंग फ्री हुआ था। स्टाफ ने मुझे मृत पैंथर को सूचना दी। मैंने प्रसाद रेंजर ऑफिस में पेन पेन आज मेडिकल टीम ने पोस्टमार्टम के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा। प्रथम दृष्टया आपसी झड़प से ही पैंथर की मौत होने की बात सामने आ रही है।